Welcome बच्चों, हम सॉल्व कर रहे हैं krishi vigyan kaksha 7 abhyas karya pustika। देखिए आपके डिमांड पर बच्चों मैं इस बार जो बुक सॉल्व करा रही हूँ वो आपकी है 2023 और 24 वाली, ठीक है। क्योंकि आप सभी ने कहा था कि मैम न्यू बुक से सॉल्व कराइए, तो हम न्यू बुक से ही सॉल्व कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट, mrida vinyas. पहला पार्ट हमारा क्या है? mrida vinyas. निम्नलिखित प्रश्नों में सही के आगे सही का निशान लगाइए। mrida vinyas प्रभावित होती है, किससे प्रभावित होती है बच्चों? भू परिष्करण से। यहाँ बच्चों मैं सारे ऑप्शन नहीं पढ़ूंगी वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। रंध्रावकाश का आयतन 50% अधिक होता है, किसमें? स्तंभीय विन्यास में। मृदा में ठोस पदार्थ रहित खाली स्थान को कहते हैं। अब देखिए ये हमारी मृदा है, इसमें जो है वो मिट्टी के कण इस तरह से होते हैं बच्चों, और जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो खाली स्थान है इसको क्या कहते हैं, यही पूछ रहा है, तो इसको हम कहते हैं रंध्रावकाश। ऑप्शन जो है घ हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी के नीचे चले जाने वाले मृदा जल को क्या कहते हैं? तो इसको बच्चों हम कहते हैं गुरुत्वीय जल। ऑप्शन का हमारा सही हो जाएगा। पौधों की जड़ों को प्राप्त जल होता है, तो पौधों की जड़ों को कौन सा जल प्राप्त होता है? ऑप्शन ग केशिका जल। चलिए नेक्स्ट हमसे कह रहा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जल पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों का एक वाहक के रूप में कार्य करता है। यहाँ पर हम क्या भर देंगे? वाहक। जल चक्र के अध्ययन को डैश कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों? हाइड्रोलॉजी। पतली एवं कम चौड़ी वाली फसल उगाने से वाष्पन डैश होता है, तो जब पत्ती कम चौड़ी होगी तो उसका वाष्पन भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि वर्षा जल को संचित करने की नवीन तकनीकी है। वर्षा जल को संचित करने की नवीन तकनीकी क्या है? तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है। छोटे कणों वाली मिट्टी यानी चिकनी मिट्टी में रंध्रावकाश कितना होता है? कम होता है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में सही पर सही तथा गलत पर गलत का चिन्ह लगाइए। स्तंभी विन्यास वाली मिट्टी अत्यंत भुरभुरी एवं मुलायम होती है, बिल्कुल सही है बच्चों। तिर्यक या तिरछा विन्यास में पौधों की जड़ों की वृद्धि अच्छी होती है, तो ये गलत है बच्चों। सघन विन्यास की मिट्टी में जल एवं वायु का प्रवेश संचार बहुत ही कठिनाई से होता है, बिल्कुल सही है बच्चों। खेतों में जैविक खादों का अधिक प्रयोग करने से मृदा की जल धारण क्षमता घट जाती है, गलत है बच्चों, जबकि इसका उल्टा होता है कि मृदा की जल धारण क्षमता बढ़ जाती है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। मृदा जल मुख्यतः गुरुत्वीय जल, केशिका जल और आर्द्रताग्राही के रूप में पाया जाता है, तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन करते हैं, स्तंभ का को स्तंभ ख से मिलाइए। देखिए केशिका जल को हम कैपिलरी वाटर भी कहते हैं। जड़ों का कम फैलना ये किस में होता है? सनई, मूंग, चना, मटर में। मृदा नलिका को तोड़ना तो मल्चिंग बोलते हैं इसको।
गुरुत्वीय जल, गुरुत्वीय जल क्या होता है? स्वतंत्र जल होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट कह रहा है मृदा कणाकार। मृदा कणाकार से क्या होता है? टेक्सचर का निर्माण होता है बच्चों। फिर कह रहा है mrida vinyas, तो mrida vinyas से ही मृदा संरचना बनती है बच्चों। फिर देखिए केशिका जल, केशिका जल फिर आ गया, तो इससे रंध्रावकाश से भी संबंधित होता है हमारा केशिका जल। फिर नेक्स्ट हमारा है जैविक पदार्थ। जैविक पदार्थ से क्या होता है? जल धारण क्षमता घटती और बढ़ती है, उसका प्रभाव किस पे पड़ता है? जल धारण क्षमता पर। फिर है पाटा लगाना, पाटा लगाने से क्या होता है? जल वाष्पन अवरोध हो जाता है। फिर नेक्स्ट जो है हमारा कह रहा है आर्द्रता ग्राही जल। आर्द्रता ग्राही जल को हम और क्या कहते हैं? Hygroscopic water. तो I hope बच्चों यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। मैं कलरफुल कर देती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर दीजिए। mrida vinyas का अर्थ बताइए। मृदा कणों का वितरण या सजावट, इसी को हम mrida vinyas कहते हैं। चलिए फिर कह रहा भू परिष्करण क्रियाओं के नाम बताइए। तो जुताई, निराई, गुड़ाई, पाटा लगाना, फसल चक्र, मल्चिंग या मल्च। इन्हीं दो भूमि सुधारकों के नाम बताइए। तो फसल चक्र और जुताई, निराई, गुड़ाई। रेन वाटर हार्वेस्टिंग का साधारण नाम लिखिए, छत जल संचय। मल्चिंग का अर्थ बताइए, मृदा के ऊपरी सतह को ढकना। जल चक्र के अध्ययन को क्या कहते हैं? हाइड्रोलॉजी। गुड़ाई करने से मृदा में क्या परिवर्तन आते हैं? मृदा में बनी केशिकीय नलिकाएं टूट जाती हैं, जिससे नीचे का जल भूमि के ऊपरी सतह तक नहीं आ पाता है। रंध्रावकाश का अर्थ बताइए। मृदा में ठोस पदार्थों से रहित खाली स्थान को हम क्या कहते हैं? रंध्रावकाश। नेक्स्ट कह रहा है पौधों के लिए जल की उपयोगिता बताइए। जल सर्वोत्तम विलायक है जो पौधों में आवश्यक पोषक तत्वों के लिए वाहक के रूप में कार्य करता है। मृदा जल संरक्षण में जैविक खाद के प्रयोग को बताइए। तो जैविक खाद के प्रयोग से मृदा की जल धारण क्षमता बढ़ जाती है, जिससे मृदा में पानी अधिक रुकता है, जिससे मृदा जल संरक्षण होता है। फिर कह रहा बच्चों कि निम्नलिखित संकेतों की सहायता से वर्ग पहेली को पूरा कीजिए। तो पहले मैं नीचे यहाँ पे हल करा देती हूँ। देखिए कणीय विन्यास, तो इसको हम लिख सकते हैं दानेदार विन्यास। मृदा जल संरक्षण विधि कंपोस्ट चक्रण, मृदा की नलिकाएं केशिका, मृदा संरचना mrida vinyas, सघन विन्यास को हम संहत विन्यास भी कहते हैं, जल अवस्था परिवर्तन को हम जल चक्र कहते हैं, मृदा सतह को ढकने को हम मल्चिंग कहते हैं, और एक भूमि सुधारक क्या है? जिप्सम। अब चूंकि यहाँ पर हमें दिए हुए थे तो उसी के आधार पर हमने इसको यहाँ पर भर दिया है।
I hope आपको पूरा विजिबल हो रहा होगा, मैं एक सेकंड देख लूं, पूरा विजिबल नहीं हो रहा। चलो बच्चों मैं थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर पहले हमने भरा है दानेदार विन्यास, ठीक है, नीचे करके मैं दिखा दे रही हूँ दानेदार विन्यास, ओके। फिर दूसरा हमने भरा है कंपोस्ट चक्रण। अब बच्चों यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन था, लेकिन जो मेरे हिसाब से सही लगा वो मैंने यहाँ पर भर दिया। फिर हमारा तीसरा है केशिका, चौथा हमने देखिए भरा mrida vinyas, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमने भरा पांचवा संघत विन्यास, छठा हो गया हमारा जल चक्र, सातवां हो गया मल्चिंग और आठवां हो गया जिप्सम। तो आप इस तरह से अपनी बुक में भर लेंगे बच्चों और याद कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है वर्गीकृत कीजिए, ठीक है, वर्गीकृत करने को हमसे कह रहा है बच्चों। देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है इसको मैं नहीं पढ़ती हूँ, डायरेक्ट वर्गीकरण पढ़ती हूँ। mrida vinyas में कौन कौन आ जाएगा? संघत विन्यास, दानेदार विन्यास और तिर्यक विन्यास। भू परिष्करण में कौन आएगा? गुड़ाई, जुताई और निराई। जल चक्र में कौन आएगा? बर्फ और वाष्प। मृदा जल संरक्षण में कौन आएगा? मल्चिंग, पाटा लगाना, जैविक खाद, जल फसल चक्र। भूमि सुधारक में कौन आएगा बच्चों? जिप्सम और चूना। चल नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बेमेल को छांटिए। तो देखिए निराई, गुड़ाई, सिंचाई और जुताई, तो इसमें सिंचाई जो है वो बेमेल है। तनई, मूंग, मटर और पलवार, तो इसमें पलवार जो है वो बेमेल है। जल चक्र, वृक्षारोपण, फसल चक्र, मृदा चक्र, तो इसमें वृक्षारोपण जो है वो अलग है बच्चों। फिर हमारा है मिनरल जल, गुरुत्वीय जल, केशिका जल और आर्द्रताग्राही जल, तो इसमें मिनरल जल हमें बॉटल में मिलता है बच्चों, ये अलग हो जाएगा। नेक्स्ट बालू, सिल्ट, मृतिका और मृदा, तो इसमें मृदा अलग हो जाएगी। नेक्स्ट कह रहा है कि हर कथन के लिए या वाक्य के लिए एक शब्द लिखिए, केवल एक शब्द। मृदा कणों के वितरण या सजावट को क्या कहते हैं? mrida vinyas. mrida vinyas बहुत कम प्रभावित होता है, कब? भूपरिष्करण करने पर। मृदा कण एक दूसरे से चार स्थानों पर मिलते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? स्तंभीय विन्यास। मृदा कण एक दूसरे को छह स्थानों पर छूते हैं तो उसको हम कहते हैं तिर्यक विन्यास। फिर कह रहा है मृदा कण तिरछी रचना के बीच आ जाते हैं, तो जब तिरछी रचना के बीच आ जाते हैं तो उसको हम कहते हैं सघन विन्यास। मृदा का सर्वोत्तम विन्यास होता है दानेदार विन्यास। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे बह जाने वाला जल कौन सा होता है बच्चों? गुरुत्वीय जल होता है। फिर कह रहा है कि रंध्रावकाश में रुका हुआ जल होता है, केशिका जल होता है बच्चों। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा हमारा केशिका जल। मृदा कणों पर चली जल की परत कहलाती, क्या कहलाती? आर्द्रताग्राही जल। नेक्स्ट, खेतों की केशीय नलिकाएं टूट जाती हैं किसके द्वारा? मल्चिंग के द्वारा। मृदा की जल की हानि वाष्प के रूप में नहीं हो पाती, इसके द्वारा? फसल चक्र द्वारा। मृदा की जल धारण क्षमता बढ़ जाती है जैविक खाद के प्रयोग द्वारा। मृदा की ऊपरी सतह को ढकना एवं केशिका नलिकाओं को तोड़ना कहलाता है मल्चिंग। खेत में मेड़ बनाकर वर्षा जल संचय कहलाता है मेड़ बंदी। वर्षा जल को छत द्वारा संचय की विधि कहलाती है छत जल संचय। क्या कहलाती है बच्चों? छत जल संचय।
नेक्स्ट कह रहा है चित्र देखकर नाम लिखिए। तो चित्र देखकर हमें नाम लिखना है। तो देखिए ये जो चित्र है ये किसका है, छत जल संचय का, और ये वाला चित्र किसका है, पाटा लगाने का। नेक्स्ट देखिए ये चित्र जो बच्चों हमारा है ये है तिर्यक विन्यास का चित्र, और ये जो चित्र है ये है कणीय विन्यास। नेक्स्ट देखिए ये वाला जो हमारा चित्र है ये है स्तंभी विन्यास। ये जो हमारा चित्र है बच्चों ये है संहत विन्यास। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का वर्किंग मॉडल अध्यापक की सहायता से बनाइए। तो I hope बच्चों, मुझे लगता है हर विद्यालय में ये बना हुआ है, फिर भी अगर नहीं बना है तो आप अपने टीचर की सहायता से इसे अपने विद्यालय में बना सकते हैं। अलग अलग मृदा कणाकार को इकट्ठा कर उनके अंतर पर चर्चा कीजिए। तो हमने इकट्ठा की बलुई मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी और चिकनी मिट्टी। फिर हमने उसमें देखा कि कितने कितने प्रतिशत क्या क्या मिला हुआ है। तो इसमें मिला बलुई मिट्टी में बालू होता है अस्सी से सौ प्रतिशत, सिल्ट होता है बीस प्रतिशत और मृत्तिका होती है जीरो से बीस प्रतिशत। बलुई दोमट में पचास से अस्सी प्रतिशत बालू होता है, जीरो से पचास प्रतिशत सिल्ट होता है या तो जीरो से बीस प्रतिशत मृत्तिका होती है। दोमट मिट्टी में तीस से पचास प्रतिशत बालू होता है, तीस से पचास प्रतिशत सिल्ट होता है और जीरो से बीस प्रतिशत मृत्तिका होती है। चिकनी मिट्टी में जीरो से पचास प्रतिशत बालू होता है, सिल्ट जीरो से पचास प्रतिशत होता है, जबकि मृत्तिका तीस से सौ प्रतिशत तक होती है। अब अलग अलग जगह की अलग अलग पाई जाती है। तो बच्चों समय कम होने के कारण वीडियोस थोड़ा लेट हो जाते हैं, तो आप प्लीज वीडियोस के वेट कर लिया करें बच्चों, ठीक है, ओके। चलिए लास्ट क्वेश्चन हमारा है, मृदा कणाकार के अनुसार फसलों को अध्यापक की सहायता से वर्गीकृत कीजिए। तो बलुई मिट्टी में कौन कौन सी फसल बोई जा सकती है? अरहर, ज्वार, बाजरा, मटर और चना। बलुई दोमट में सभी फसलों की पैदावार बहुत अधिक होती है। दोमट मिट्टी ये कृषि के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है। सिल्टी मिट्टी, इसमें धान और गन्ना बहुत अच्छा होता है। चिकनी मिट्टी, इसमें धान, कपास और गन्ना तीनों बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे बच्चों हमारा चैप्टर वन खत्म होता है। मैं कोशिश करूंगी कि जिस तरह से हमने कक्षा छह और कक्षा आठ की पूरी बुक समाप्त की है, कक्षा सात की भी बुक हम जल्द से जल्द समाप्त कर सकें। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।